Hello friends, discrete mathematics के लेक्चर नंबर 50 में आपका स्वागत है। हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं Inclusion and Exclusion Principle. ये एक्चुअली सेट थ्योरी का प्रॉब्लम है और डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में भी पढ़ने हैं, इस तरह के प्रॉब्लम आपसे पूछे भी जाते हैं। तो एक्चुअल में the inclusive exclusion Inclusion Exclusion Principle जो है वो कॉन्सेंट्रेट क्या करता है, तो बोलता है कि it computes the cardinal number of the union of multiple non-disjoint sets. Simple सा कॉन्सेप्ट ही कहता है। ये एक निश्चित बेसिक फार्मूला पर काम करता है। जैसे ए यूनियन बी की कार्डिनलिटी हमेशा ही cardinality of A plus cardinality of B minus cardinality of A intersection B होगा। इस फार्मूला को आप याद रखेंगे। या अगर three set A B C की बात करें तो इस प्रिंसिपल के आधार पर अगर हम तीनों ही सेट का यूनियन निकाले, A union B union C की कार्डिनलिटी इक्विवेलेंट होगी cardinality of A plus cardinality of B plus cardinality of C minus cardinality of A intersection B minus cardinality of A intersection C minus cardinality of B intersection C plus cardinality of A intersection B intersection C. इस बात को आप इस तरह से समझ सकते हैं। मान लेते हैं एक वेन डायग्राम हम बना लें, पहले दो सेट के लिए बना लें। तो इन दोनों ही सेट का जो यूनियन होगा ए यूनियन बी, ये दोनों सेट के सारे मेंबर होंगे। लेकिन सारे मेंबर में इंक्लूड हम कैसे करेंगे, तो ए के सारे मेंबर प्लस बी के सारे मेंबर को अगर जोड़ दें तो इंटरसेक्शन वाले मेंबर दो बार जुड़ जाएंगे, इसलिए उनको उसमें से निकालना पड़ेगा, तब जाके हमारा टोटल कार्डिनलिटी प्रूफ हो पाएगा। मैथमेटिकली इसको बड़े आराम से मैथमेटिक्स के कुछ प्रॉब्लम आते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है कि how many number between 1 to 50 divided by 3 and 6, 2 and 3 कर ले, 3 एंड 6 क्या 2 एंड 3, सवाल बड़ा सिंपल है कि एक से पचास तक के वो कौन से नंबर हैं जो टू और थ्री दोनों से डिवाइड होते हैं। तो इसको प्रूव करने के लिए Inclusion Exclusion Principle जो है ये बड़ा इफेक्टिव होता है। कैसे होता है? अब देखिए वन टू फिफ्टी में दो से डिवाइड होने वाले कितने नंबर होंगे? डिवीजन बाय डिविजिबल बाय टू, ये पच्चीस नंबर होंगे, सारे इवन नंबर डिवाइड किए जाएंगे। अगर डिवाइड बाई थ्री हम करें तो कितने नंबर होंगे? फिफ्टी बाई थ्री, ये करीब करीब सिक्सटीन आ जाएंगे। और दोनों से डिवाइड होने वाले कितने नंबर होंगे? तो स्वाभाविक है टू इंटू थ्री दोनों से डिवाइड होने वाले नंबर जो होंगे वो फिफ्टी बाई सिक्स होंगे। तो ये आठ ऐसे नंबर होंगे जो दोनों से डिवाइड होंगे, थ्री, सिक्स, ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर, इस तरह से काउंट कर लेंगे हम, थर्टी, थर्टी सिक्स। तो इस तरह से हमने निकाल लिया। अब इस वैल्यू को हम कैसे यहाँ पर पुट करेंगे, देखिए टोटल कितने नंबर हैं, तो इसको आसानी से डिफाइन किया जा सकता है। डिफाइन आप कैसे करेंगे, इस प्रिंसिपल को अप्लाई कीजिए। कार्डिनलिटी ऑफ ए अगर हम इसको मान लें, ये ए है, ये बी है और ये इंक्लूजन है, मतलब ए इंटरसेक्शन बी है। यहाँ कार्डिनलिटी की बात हो रही है, मेंबर की बात हम नहीं कर रहे हैं। तो इसको इस फॉर्मूले से बड़ा आराम से निकाला जा सकता है कि A union B equal to twenty six plus sixteen plus minus eight, यहाँ पर इंटरसेक्शन माइनस होगा, is equal to ये कितना हो जाएगा, forty two minus eight, forty two में एट करेंगे तो कितना होगा, थर्टी फोर होगा। तो ये थर्टी फोर जो वैल्यू है यही हमारा आंसर आएगा। ये total number of student thirty four होंगे। आप ये कह सकते हैं कि ये थर्टी फोर यहाँ पर नंबर है जो टू और थ्री से डिवाइड होंगे, लेकिन एग्जैक्ट डिवीजन जो होगा वो ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन या एट होगा। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम है, कई बार मैथमेटिक्स इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं कि किसी स्कूल में 50 स्टूडेंट मैथ के हैं, मान लेते हैं हम मैथमेटिक्स का सेट बना लें, हम बायोलॉजी का बना लें, और इस तरह के सवाल होते हैं कि मैथमेटिक्स में 40 बच्चे हैं, इसमें 30 बच्चे हैं और इसमें 20 बच्चे दोनों पढ़ते हैं, दोनों ही सब्जेक्ट को फॉलो करते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम कैसे इसको पता लगाएंगे टोटल बच्चे कितने हैं। स्वाभाविक है कि आप इसको Inclusion Exclusion Principle से डिफाइन कर सकते हैं। 40 plus 30 minus 20 equal to 50। तो ये टोटल बच्चे जो होंगे इस पूरे सेट में वो कितने बच्चे होंगे, 50 होंगे। तो ये बड़ा ही सिंपल सवाल है जो अक्सर एग्जामिनेशन वगैरह में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसको ध्यान में रखेंगे। ये तो दो सेट की बात हुई, अगर तीन सेट हो जाए तो उसके लिए थोड़ा सा हमारा इक्वेशन और बड़ा हो जाता है। अगर फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ हम मैथमेटिक्स बायोलॉजी के साथ फिजिक्स को जोड़ दें, स्टैटिस्टिक्स को जोड़ दें और भी दूसरे सब्जेक्ट को ऐड कर दें, मतलब तीन अलग-अलग सेट की अगर कार्डिनलिटी रेशियो को फाइंड करना हो तो Inclusion Exclusion Principle के आधार पर इस सिंपल से फॉर्मूले के आधार पर आप काम कर सकते हैं। ये बड़ा ही सिंपल फार्मूला है जो आपको याद रखने हैं और इस पर बेस्ड सवाल ज़रूर पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, जो आप आसानी से कर पाएंगे। हम आशा रखते हैं कि इस कॉन्सेप्ट को आपने समझा होगा और कई बार वेन डायग्राम से भी हम प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे और जो वैल्यू है, नहीं तो हमारे पास Inclusion Exclusion का प्रिंसिपल फार्मूला है, इसको सीधे-सीधे हम अपने प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट करके रियल सॉल्यूशन, एग्जैक्ट सॉल्यूशन या आंसर हम फाइंड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।